Angle of Elevation of a cloud from a point 60 meter above the lake is 30 degree and angle of depression of two reflection of cloud in the lake is 60 degree. Find the height of the cloud. तो यह पहले इसका हम एक डाइगराम बना लेते हैं. तो यह हो गई हमारी water surface. यहां मार लेते हैं यह हमारा cloud है. इस पॉइंट को सी से लिनौट करेंगे. 60 meter अब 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 इसका रिफ्लेक्शन जो है पानी में बन रहा है जाके. और इसका एंगेल अब एलिवेशन हो जाएगा 60 degree. चलिए इसकी अब नेमिंग करते हैं. पानी में चलिवेशन हो जाएगा. तो चलिए अब question को solve करते हैं तो पहले हम इस angle के लिए 1030 लगाएंगे जो क्यों जाएगा cm upon pm 1030 की वेज़े होती है 1 by root 3 और तो cm हमने लेट करा था वो h है और pm को जैसे के वह ही लिखेंगे तो हमको यहां में निकालना है पीएंगे इसको रूट 3 इसको एक बॉक्स में बंद कर दिए है जो नाव इन ट्राइंगल पीएंट सी हमाँ पास 1060 है तो जो कि cm upon pm हो जाएगा 1060 की वेज़े रूट 3 रूट 3 लगा दिए हम लोग एड़ प्लस 60 प्लस 60 वो पीएंगो जैसे का जैसा लिख रहें देंगे तो जो पीएंग होगा वो एड़ प्लस 120 इपन जूट 3 हो जाएगा इसको आप पेसे बॉक्स में बंद कर देंगे इसको एक्क्वेशन वन से जिनेट कर दिए है और इसको टू से और इन दोनों को हम कोईट कर देंगे रों फर्स्ट इंगे एक्वेशन वी एड़ रूट 3 है इसको टू एड़ प्लस 120 अपन जूट 3 क्रॉस मंटिप्लै करेंगे तो यह थी है जो जाएगा एड़ प्लस 120 तो यहां से जो है एड़ इसको टू आजा एगा हमारा 120 अपन टू जो भी होगा एड सब्सक्राइब करेंगे तो यहां से जो है हम सीवी निकाल लेंगे सीवी जो है वह सी एम प्लस एम भी होगा जो कि एड़ प्लस 60 होगा जो कि 60 प्लस 60 होने के बाद 120 तो यानि की जो हमारी हाइट है है हैंस हाइट फ्लस 60 प्लस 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 60